means है या दिन नई यात्रा न्या सपर चलते हैं इबन इंल पत्विदा यहां से इबिन मतूधा जाने के लिए बेस्ट है मेट्रो से इबन बभदूता पास है यह जो पाहधे है आप देख रहे हैं यह पुराने जमाने की दुबई की पाहधे न एक बुंध दूर नवत डुछन है तो चलते जलते आपको सारे अट्रेक्शन दिखाई देंगे दुबई के नहीं से स्क्राइब दुबाई स्क्राइब यह है वर्ल्ड ट्रेड टावर और यह देख सकते हैं यह है म्यूजियम ऑफ फ्यूचर वर्ल्ड की सबसे ब्यूटिफुल बिल्डिंग इसके अंदर फ्यूचर के प्रोजेक्स रखे हुए एक घूमने की जगाया बहुत अच्छी अगर इसमें घूमने जाना है दोस्तों बुकिंग एडवांस में करा रहना महीने पहले और यह आया बुर्ज खलीफा तॉलेस बिल्डिंग इन देखिए चोड़ी चोड़ी एट लेन रोड कोई ट्रैफिक जायमनी स्पीड में कार चलती है यह है दुबाई की यह आपके सामने ह अदेखिए और अरब होटल आखिए और अनली सेवन इस्टार होटल इन द वन्यूट सबसे सुंदर सेवन इस्टार होट़ कि यहां पे दोस्तों बैनर देखिए बाइब बड़े है अर्चीज बड़ा छोटे तो श्तुत हैं नहीं और वह छोटे स्टीकर से दिवार पर ल इकनी सुन्दर सजी हुई एक से एक बढ़कर फिल्डिंग दोस्तों अगर आपको इंटरेस्ट नहीं है यह आउटू रीच इबन बतूता मॉल को देखने के लिए तो आप स्किप करके आगे कर लीजिए जहां पर मैं सिर्फ इबन बतूता मॉल के बारे में ही बताऊंगा और वो ही दिखाऊंगा यह है मैट्रो की डेड लाइन और यह है इबन बतूता मॉल यहां जुमेरा लेक टावर से चेंज करनी होगी दूसरे प्लेटफॉर्म से आप लेफ साइड में बतूता मॉल है और बहुत सुंदर है अब देखते हैं आपको भी दिखाते हैं कितना सुंदर है मॉल में घुस्ते ही फूट को स्टार्ट हो गया यहां हर तरह का खान मिलता है और सारे ब्रैंड अबिलेबल यह देखिए मॉनिमेंट और मॉनिमेंट के अंदर रेस्ट्रों खाना काईए शॉपिंग किजिए सच में गजब का मॉल है तभी तो हम इंडिया से दुबई आने के बाद इस मॉल में घुमने आए यह देखिए आलिशान जूमर और यह जो यलो एंड ब्लू का कॉमिनेशन पर्शन आर्किटेक्ट में वो कमाल का है यह सब इबन बतुता के याद में देखिए हम जब भारत को याद करते हैं तो हमें सिर्फ एक ताज महल याद आता है ऐसे ही कभी कोई भी मौरकों के यह देखिए दोस्तों आर्टिफिशल क्लाउट यहां पर कॉम्प्लिमेंटरी है मौल में फ्री है और अगर इंडिया में होता तो टिकट लगती है पीछे आपने देखा पर्शियन कोट अब आगे आएगा इजिप्शियन कोट इजिप्ट कोट में घुसते ही आप देखन अब एक अलर्ट चेंज हो गया और आउर यह तो हर कोट का अलग अलग अर्कीटेक्ट है आगे बड़े यह देखिए इंडिया कोट यह अलग है और इस बांडरी के बाद आर्केटिक्ट अलग है दिवारों का कलर चेंज जाएगा इज यह है वाइट मार्बल इंडियन नक अब आपको दिखाते हो में elephant है इसका size real elephant कितरा है आप देखे elephant जिसे महाबार चला रहा है ये इंडिया का elephant है इसको देखे white colors देखे मुझे ताज महली आदा गया और इतना सुन्दर लगा सबसे बेस तो मुझे इंडियन कोट ही लगा यह इंडियन कोट यह आगे पर्शियन कोट में लेगा आप देखो हर दिवार के ऊपर जो आर्किटेक्ट है वो हर कंट्री के इसाफ से बना हुआ है हर कोट में अलग कॉंसेप्ट है अलग दुकानों के ऊपर देखना सबका अलग आर्किटेक्ट होग दिवारे अलग होंगी, यह पर्शियन है, देखिए आप, बेसिकली इस मॉल को छे थीम में बाटा है, छे कंट्री की, एक चाइना, एक इंडिया, एक एजिप्ट, एक तुनीशिया, एक पर्शिया, एक एंडलूसिया, ये छे कंट्री के कॉंसेप्ट में ये बाटा हुआ है मौल जब तक दोस्तों आप निहारो इस पर्शियन कोड के कलर कॉमिनेशन को तब तक मैं बात करता हूं इबन बदूता के बारे में उनका पूरा ना अबू अब्दुल्ला मुहम्मद इबन अब्दुल्ला अल लवाती अल तंजी इबन बदूता था वो थे 304 से लेकर 377 तक और उनका वह कई दिशों में 44 कंट्रीज में उनने विजिट किया 75,000 माइल्स उनने कवर किया 29 यह तक उनने ट्रेवलिंग की और 20 साल में उनने ट्रेवलिंग शुरू कर दी सबसे पहले गए थे वहाजी उसके बाद सारी कंट्रीज उनने कवर की यह एजिप्ट कोट गुम टेजिए आज लगता है कि इन दिवारों को नहारते रहो इनके आर्किटेक्टि देखते रहो इस मॉल को यहाँ पे जो क्लाउड वगारा और जो देखके अजिए लगता है कि हम किसी और दुनिया में हैं हम इस दु इस मॉल बनाने वाले ने इबन बतूता को एक ट्रिबूट दी है अब आप सुझेंगे कि 14th century का traveler या vlogger हमारी तरह वो famous कैसे हो गया इतना पुराना उसने क्या किया सारी countries travel करने के बाद एक book लिकी जैसे हम YouTube वीडियो बनाते हैं और उसका book का नाम था रिहला जो Arabic language में थी और जो saved है आज भी है तो हर कंटी के बादे में उन्होंने वहाँ पे लिखा है आपको पता है इनका nickname क्या था The Islamic Marco Polo यह जहां भी जाते थे मुस्लिमीडर्स की राजी में ही जाते थे उस ताइम मौरको में पैदने वाले ट्रैबलर इंडिया भी आया है चाइना भी गया और उस ताइम ना बस थी ना एरोपलेन कुछ नहीं था बस पैदल चल तक हम तो खाना खाले हम तो पैदल चल चल के थक गए यह है खाव गली यह भी फूट कोट है इंडिया का और हम यह आपे खा खाना खाएंगे खाना सब तरह खाया है अबिलेबल यह देखिए वेजटेरेंट मील है चैनीज मील है गोलगप्पे है समोसे है सब कुछ है आप फूट कोट में खाल लिया का थीक था इतना थेशी नहीं था थीक था तो आप दोस्तों होंगे मैं ने चश्मा का से ले लिय मेरे को आइस की प्रॉलम है ऐसा कुछ नहीं है देगी चश्मा है विदाउट लास यहां हर कोट में एक छोटी सी इंफॉर्मेशन मुजिम भी बना रखा है यहां उसकी कुछ चीजें डिस्पले में लगा रखी है उसकी बुक्स उसकी इंफॉर्मेशन अर कंट्री के बार इंफॉर्मेशन उसको मिली वो सब डिस्पले में है यहां आप देख सकते हैं पड़ सकते हैं और नौलेज बढ़ा सकते हैं यह किसना सुन्दर डिस्पले है इंडियन कोट में बीच में बिल्कुल बॉलीवूड में गाना में बनाया इबन बतूता बे इबन बतूता था में जूता था जूता मतलब उनका हमेशा चलने का काम था वो चलते रहते थे वो टैवलर थे यह उस जमाने की क्लॉक है दोस्तों देखिए यह क्लॉक के बारे में स्क्रीन शॉट करके आप पड़ भी सकते हैं और यह है मिरर रूम गिया रखिए रखिए अश्क फोन फिर रहसन करेका टाव कर्णे काम कर्ण शॉक्त गाईफिए हुई रह प्ल है फोस्तों घन्यींदों देखिए ख़ॉत लुंतma है लुऌ तो हैं रहसकं लूफुदतma विदाउट नहीं चार्ज आपको मिल्थी लेगें कि मिल्थी लेखें तो इस तो में ही हूँ चश्माधिया जी आप यह क्या करें कबार है तो मिल्थी रूम में तो वह पागली हो गया था यह है चाइना कोट यह देखिए दिवार उपर चाइनीज आर्किटेक्ट इंडिया में मुहम्मद बीन तुगलग के अंडर साथ साल काम करने के बाद इबन बतूता ने वापिस जाने के लिए कहा लेकिन तुगलग ने उसको चाइना भेज़ दिया और वहां उन्होंने अपने बुक में लिखा कि चाइना इस सेफेस कंट्री इन दा वर्ल्ड तु ट्रैवल आप पैसा लेके नौ मेने तक कहीं भी घुमचकते हो कोई खत्रे की बात नहीं है यह सच बात है टैवलर जहां जाता है कुछ सीथता जरूर है अब यह लोग कहा जा रहे हैं लगता है फोन खरीदने जा रहे हैं अब दुबई में इतनी फोटो घीचेंगे वीडियो बनाएंगे तो फोन तो नहीं लेना ही पड़ेगा इसे कहते हैं अनबॉक्सिंग अफ न्यू फोन कॉंग्रेचिलेशन्स चैना कोट से बाहर निकल कर यह फाउंटेंस देखकर और यहां हट देखकर दिल खुश हो गया बहुत अच्छा लगा यहां दुकानें भी कम नहीं है एक से एक बढ़कर दुकान काफो है यहां पर सब दुकाने हैं सब शॉप्स हैं हर तरह की शॉप्स मिल जाएंगी दूर है लेकिन मॉल बहुत बड़ा है अच्छा है 500 शॉप्स हैं यह गैलरी है जो रेस्ट रूम की सरफ जाती है इतनी अच्छी पेंटिंग तो दिवारों पर रखी आप तोचिए कि ऐसा भी कोई मॉल होता है सच मुछ यह मॉल नहीं महल है इतना सुन्दर महल जिसमें कुछ दुकाने हैं जहां शॉपिंग कर सकते हैं कुछ खा सकते हैं बड़ाई अच्छा लगा फिर मिलेंगे किसी औ सफर में माइ स्पेशल थैंक्स तू इबन पतूता